Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history में लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था बंगाल के पार्टीशन से रिलेटेड डिस्कशन और स्वदेशी मूवमेंट बेसिकली किस तरीके से 1905 के बाद पार्टीशन के बाद स्टार्ट हुई थी, उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया था। ज़रा उस डिस्कशन को ब्रेक देते हैं और एक छोटा सा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है related with the labour unions या फिर Trade Unions. फटाफट इसको भी ज़रा कंप्लीट कर लेते हैं because this is again very important and information बहुत डिस्क्रीट है, तो इस वजह से इसको एक जगह पर इकट्ठा करके डिस्कस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो Labour Union की जो शुरुआत होती है, इस Labour Union के कंसेप्ट की जो शुरुआत होती है वो होती है 1877 से। यहाँ से concept of Labour Union start होता है। तो कंसेप्ट में करते क्या है ये लोग, होता क्या है, नागपुर में एक एम्प्रेस मिल रहती है। तो एम्प्रेस, ये एम्प्रेस मिल कहाँ पर है, ये ये है नागपुर में। वन सेकेंड, नागपुर की जो ये एम्प्रेस मिल रहती है, यहाँ पर जो मजदूर रहते हैं, लेबर रहते हैं, इन लोगों ने स्ट्राइक की रहती है। इस स्ट्राइक में ऑब्वियसली यूनियन का सपोर्ट मिलता है, बेसिकली यूनियन का कंसेप्ट जो होता है वो सामने आता है। तो इस तरीके से ये स्ट्राइक के थ्रू Labour Union ये कंसेप्ट में आती है। इसी तरीके से 1890 में बंगाल में इंसिडेंट होता है और यहाँ पर बॉम्बे मिल हैंड्स एसोसिएशन रहती है। This is Bombay, Bombay Mills Hand Association, ठीक है, हैंडीक्राफ्ट की रहती है हैंड्स एसोसिएशन। यहाँ पर लोखंडे बेसिकली रहते हैं जो इस Trade Union का अगेन नेतृत्व करते हैं, लीडरशिप लेते हैं। इसके अलावा Amalgamated Society of Railway, this is Amalgamated Society of Railway, यहाँ पर भी स्ट्राइक होती है। इसके अलावा एक और कंपनी है जहाँ पर स्ट्राइक होती है, that is Servants of India and Burma, Servants of India and Burma. तो इन जगहों पर बेसिकली जो होती है स्ट्राइक्स होती है और इसके थ्रू अल्टीमेटली जो यूनियन, Labour Union का कंसेप्ट है ये सामने आता है। और अल्टीमेटली 1918 में वाडिया की मदद से, वाडिया की मदद से अल्टीमेटली एक Trade Union इन सिग्निफिकेंस आ जाती है, that is the Madras Mazdoor Sangh. तो this is Madras मजदूर संघ या फिर लेबर काउंसिल, दिस यूनियन, तो मजदूर संघ, ठीक है, या इसे आप इस तरीके से भी देख सकते हैं, this is Madras Labour Union, ठीक है। सो ये जो यूनियन है बेसिकली ये अब सिग्निफिकेंस में आ जाती है या फ्रेम में आ जाती है और एक तरीके की ये Trade Union बन जाती है। सिमिलरली 1920 में N M Joshi, N M Joshi इसके अलावा लाला लाजपत राय और जोसेफ बैप्टिस्ट, ये वही जोसेफ बैप्टिस्ट हैं जिन्होंने आपकी थियोसोफिकल सोसाइटी या फिर कह लीजिए होम रूल जो है इंडिया में स्टार्ट किया था। तो जोसेफ दिस बैप्टिस्ट, इन तीन लोगों के मदद से, इन तीन लोगों की मदद से अल्टीमेटली एक all India trade union Congress बनाई जाती है। All India trade union Congress Congress ये बनाई जाती है। और इस तरीके से जो Trade Union है वो भी एक तरीके से कह लीजिए कि जो होता है आ जाता है सिग्निफिकेंस में। अब देखिए इस ऑल इंडिया Trade Union के बारे में बात किया जाए तो all India trade union Congress, trade union Congress, इसकी सबसे पहली जो मीटिंग होती है, फर्स्ट मीटिंग होती है, कहाँ पर होती है? ये होती है आपकी लाला लाजपत राय के ही द्वारा नागपुर सेशन होती है। तो this is Nagpur में पहली सेशन होती है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट रहते हैं वो लाला लाजपत राय को बनाया जाता है। This is important, Lala Lajpat Rai को इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट इस पर फिल्म्स में क्वेश्चन भी बन चुके हैं, ठीक है। तो ऑल इंडिया जो ये ट्रेड Congress रहती है ये फिर आगे जा कर के दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, दो ग्रुप में डिवाइड हो जाती है। एक ग्रुप होता है जो all India, this is all India trade union में चला आता है, all India trade union Congress हो जाती है जो पहले से चल रही है, और इसका जो प्रेसिडेंटशिप होती है वो जवाहरलाल नेहरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये प्रेसिडेंटशिप जवाहरलाल नेहरू के हाथ में आ जाती है। वहीं दूसरी ओर इसकी एक दूसरी पार्ट बन जाती है, वो हो जाती है all India trade union federation बन जाती है। तो this is federation. और वहीं दूसरी ओर क्या है कि दूसरी ओर आपकी Congress है और this is federation बन जाती है। और इसके जो प्रेसिडेंट रहते हैं वो हो जाते हैं कौन? N M Joshi, this is N M Joshi, और साथ में वी वी गिरी. नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है, देखिए, ठीक है, तो नाम याद रखिएगा। इसके अलावा आगे जा कर के फिर से एक और नया डिवीज़न होता है, सेकंड डिवीज़न, सेकंड टाइम पर फिर से एक डिवीज़न हो जाता है और इसके थ्रू एक रेड Trade Union Congress आ जाती है। तो रेड Trade Union Congress आ जाती है और इस तरीके से इस Trade Union में टोटल के टोटल तीन पार्ट बन जाते हैं। एक हो जाती है जो ऑल इंडिया Trade Union है, दूसरी है जो all India trade union federation है, और तीसरी है रेड Trade Union Congress. इस रेड Trade Union Congress की जो प्रेसिडेंटशिप होती है, अच्छा ये बनाया कब जाता है? ये बनाया जाता है 1931 में। तो ध्यान रखिएगा, this is again 1931 में ये बनाया जाता है, ठीक है। इसके प्रेसिडेंट कौन रहते हैं? प्रेसिडेंट रहते हैं रणदिबे, तो this is Ranadive. इसके अलावा देश पांडे, तो देश पांडे, ये दो लोग रहते हैं बेसिकली प्रेसिडेंट रहते हैं ये दोनों लोग। क्लियर है?
ओके, इसके अलावा 1947 में जब हम लोग, अ, इंडिपेंडेंट हो जाते हैं तो अल्टीमेटली सरदार पटेल ने एक, अ, ऑल इंडिया लेवल पर ही एक यूनियन बना देते हैं, that is Indian National Trade Union Congress. तो this is Indian National Trade Union Congress, और बाकी चीज़ों को अबॉलिश कर दिया जाता है, Trade Union Congress. तो इस तरीके से ये जो Trade Union है इसकी पूरी कहानी है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अच्छा, एक छोटा सा और भी पॉइंट है कि आखिर में लेबर लॉज या फिर फैक्ट्री एक्ट किस तरीके से बने थे, तो फैक्ट्री एक्ट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। Again this is super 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 important. Factory act की अगर शुरुआत की जाए तो देखिए कई कई सारे पार्ट में आई थी। अब जैसे एक सेकेंड कलर चेंज कर लिया जाए, यस, तो फैक्ट्री एक्ट की जो पहली फैक्ट्री एक्ट आती है वो आती है 1881 में। सो this is 1881 का एक्ट, फर्स्ट एक्ट आता है, और उसके बाद से मॉडिफाई किया जाता है 1891 में। फिर उसके बाद से मॉडिफिकेशन आती है, अमेंडमेंट आती है 1911 में, फिर नई मॉडिफिकेशन आती है 1922 में, फिर आती है 1934 में, और लास्टली 1944 में ये फाइनल लेबर लॉ आ जाता है। तो ये जितने भी लेबर लॉज हैं these are very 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 important, और आपको पता होना चाहिए किस लेबर लॉ में क्या-क्या किया गया था। तो इसको हम लोग एक काम करते हैं, टेबल के फॉर्मेट में देख लेते हैं, जिससे कि आपको क्लैरिटी भी रहेगी और अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। तो ये सारे फैक्ट्री एक्ट अलग-अलग टाइम पीरियड में आए थे। ऑब्वियसली आप सबके अलग-अलग गवर्नर जनरल, अलग-अलग वायसराय हैं, तो नाम भी आप लोग ध्यान रखिएगा किस वायसराय के टर्म में क्या आया था। 1881 में अब देखिए हमारे पास टोटल 4 लोग हैं, जो मतलब 4 कॉलम्स हैं जिसके बेसिस पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। एक होगा चाइल्ड को लेकर के, चाइल्ड मतलब कि बच्चों को लेकर के। फिर हम लोग बातें करेंगे इनके वर्किंग आवर को लेकर के कि आखिर में वर्किंग आवर कैसा था। फिर हम लोग बात करेंगे मेल को लेकर के कि आखिर में मेल के लिए क्या हुआ था, ठीक है। और फिर हम लोग बातें करेंगे आखिर में वेकेशंस या फिर ऑफ डेज कितने मिलते थे, तो ऑफ डेज के बारे में फिर हम लोग देखेंगे। तो ये 4 सेक्शन रहेंगे। 1881 के एक्ट में अगर बात किया जाए तो जो लेस देन 7 ईयर चाइल्ड थे उनके फैक्ट्री में काम करने से मना कर दिया गया था कि ये लोग 7 साल से जो छोटे बच्चे हैं वो लोग फैक्ट्री में काम नहीं करेंगे। इसके अलावा 4 दिन की छुट्टी दी जाएगी महीने में, तो महीने में 4 दिन की छुट्टी दी जाएगी और 7 घंटे टाइम रहेगा। मेल के लिए जो मेल, अ, वर्कर थे, मेल लेबर फोर्स थे, उनके लिए कोई नियम नहीं बनाया गया था और वर्किंग आवर भी कोई डिफाइंड नहीं थी कि दिन में 12 घंटे, 10 घंटे, 14 घंटे, कितने घंटे, कुछ भी डिफाइंड नहीं था एज सच। आगे जाकर के 1891 में इसी एक्ट को मॉडिफाई किया जाता है और बच्चे जो 7 साल से छोटे थे उनको अब बढ़ा करके 9 साल से जो छोटे बच्चे हैं वो अब फैक्ट्री में काम नहीं करेंगे, ऐसा बोल दिया गया था। इसके अलावा ये बोला गया कि जो 4 दिन की छुट्टी है वो अब वीकली हो गई है, यानी कि हर संडे इस तरीके से ऑफ रहेगा, मतलब हफ्ते में किसी एक दिन जो है वो ऑफ रहेगा। टोटल मार करके 4 छुट्टियां वैसे भी होंगी और वीकली करेंगे तो भी 4 छुट्टियां हो ही जाएंगी। मेल के लिए अगेन कोई भी लॉ नहीं बनाया गया था, लेकिन बच्चों और महिलाओं के लिए 11 घंटे ये वर्किंग आवर जो है वो निर्धारित कर दिया गया था। तो 11 आवर ये रहेगा बच्चों के लिए और आपके महिलाओं के लिए। तो ये 1891 में काम किया गया था। 1911 में ऑब्वियस सी बात है इसी को मॉडिफाई किया जाएगा और अब, अब मेल के लिए भी कोई ना कोई आ जाएगा। तो ये बाकी चीज़ें जो हैं 9 साल वाले छोटे बच्चे ये अभी भी कंटिन्यूड है कि ये ऐसे ही रहेगा। महिलाओं और बच्चों के लिए 11 इयर्स, 11 आवर्स ही रहेंगे वर्किंग आवर, और 12 घंटे का एक टाइम बना दिया गया था, 12 घंटे का वर्किंग आवर, अ, डिफाइन कर दिया गया था मेल के लिए भी। तो अब 1911 से अगर बात किया जाए तो बच्चों के लिए क्या है, 11 आवर वर्किंग आवर है, जिसमें 9 साल से बड़े होने चाहिए बच्चे। जो वुमेन है, वुमेन लेबर फोर्स 11 our से 11 आवर, 11 आवर इनका भी वर्किंग आवर फिक्स हो गया है। मेल के लिए 12 आवर वर्किंग आवर फिक्स हो गया है। ऑफ डेज में बात करें तो वही वीकली वाला जो चल रहा है वही कंटिन्यूड रहेगा। 1920 में 22 में आने के बाद में अब थोड़ी सी और मॉडिफिकेशन ये की गई कि अब जो 12 से 15 साल के बच्चे थे, तो 12 से 15 साल के जो बच्चे हैं वो फैक्ट्री में काम कर सकते हैं, लेकिन वो नॉन हजार्डस होना चाहिए, ठीक है। तो 12 से 15 साल के जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए अब थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर की बातें कही गई थी। इसके अलावा जो वर्किंग आवर है जो 11 घंटे चल रहा है उसको घटा करके 7 घंटे कर दिया गया कि अब केवल और केवल 7 ही घंटे ये लोग काम करेंगे। बाकी मेल के लिए वही 12 घंटे कंटिन्यूड है। छुट्टियां भी जो है वो वीकली छुट्टियां ही अभी भी कंटिन्यूड है। 1934 में इस वर्किंग आवर को जो 7 घंटे था उसको घटा करके 5 घंटे कर दिया जाता है बच्चों के लिए, और बाकी सारी जो भी लॉज है वो कंटिन्यूड रहती हैं। इसके अलावा बाकी मेल के लिए और छुट्टी के लिए सारी चीज़ें कंटिन्यूड चल रही हैं। एट लास्ट जब 1944 आता है तो ऑब्वियस ही बात है this should be the modern way of, uh, labour law, ये मॉडर्न वे होना चाहिए। तो यहाँ पर भी क्या होता है, जो बच्चों के लिए था कंटिन्यूड था, 5 घंटे का टाइम पीरियड यहाँ पर भी कंटिन्यूड था, तो ये भी 5 घंटे वाला जो सिस्टम है this is continued. Mail के लिए जो अभी तक 12 घंटे चल रही है उसको अब घटा करके अल्टीमेटली 9 our कर दिया गया था, तो अब ये 9 घंटे काम हो जाएगा। बाकी छुट्टियां तो वीकली ही अभी भी चल रही हैं। तो ये काम किया गया था इस पूरे लेबर एक्ट में, या फिर कह लीजिए कि फैक्ट्री एक्ट में ये सारा काम किया गया था। तो ये टेबल आप लोग याद करके रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है। तो अल्टीमेटली अगर बात किया जाए तो 5 घंटे बन गया था बच्चों के लिए और बाकी 9 आवर बना दिया गया था महिलाओं, वुमेन और मेल लेबर फोर्स के लिए। और इस तरीके से अल्टीमेटली 1944 में ये लेबर लॉ जो होता है वो फाइनल कॉलोनियल इंडिया का लेबर लॉ बन जाता है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। अब देखिए यहाँ पर एक दो छोटे-छोटे और भी फैक्ट हैं, जैसे कि एक, um, वन सेकेंड, यस, तो फर्स्ट दो फैक्ट हैं जो आपको याद रखना है कि फर्स्ट इंडियन इंडस्ट्रियल समिट फर्स्ट इंडियन इंडस्ट्रियल समिट ये किसके द्वारा हुई थी, मतलब किसके लीडरशिप में हुई थी? तो ये हुई थी आर सी दत्ता के, जैसे आर सी दत्ता के, अ, कह लीजिए लीडरशिप में हुई थी, ठीक है। इन्होंने क्या है कि अपनी बुक भी लिखी हुई थी इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है। और 1905 में भी एक समिट हुई थी, और ये समिट कहाँ पे हुई थी? ये, ये सॉरी, ये समिट हुई थी वाराणसी में, और कब हुई थी? 1905 में हुई थी। तो फर्स्ट इंडियन इंडस्ट्रियल समिट 1905 में आर सी दत्ता और वाराणसी में हुआ था। तो ये एक छोटा सा फैक्ट जो आपको ध्यान रखना है। बाकी लेबर लॉ में यही इतना है, और लेबर से रिलेटेड जितने भी चीज़ें हैं उसको हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। So this was the discussion जो कि आपको तैयार रखना है। और ये ऐसे ही, अ, कह लीजिए कि एरियाज हैं जहाँ से क्वेश्चन कंटिन्यूसली पूछे जाते हैं, and again this is, uh, confusing point for all the aspirants, तो ये भी एक प्रॉब्लम रहता है। बाकी देखिए लास्ट क्लास में जो हमारी चीज़ें छूट गई थी उसको भी फटाफट डिस्कशन कर लेते हैं हम लोग। हम लोगों ने डिस्कशन कर रखा था होम रूल तक के लिए, और होम रूल तक की चीज़ें we have discussed. Home rule के आगे कुछ और भी चीज़ें हैं उसको हम लोग फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। बेसिकली दो चीज़ें हैं जो हम लोगों को डिस्कस करनी है, ठीक है। एक है आपका लखनऊ पैक्ट, तो this is Lucknow pact. फटाफट पहले इसको डिस्कशन कर लेते हैं, फिर हम लोग अपने कंटेंट में आ जाएंगे। तो लखनऊ पैक्ट आया था 1916 में। क्या खास बातें हुई थी इसमें? तो खास बातें जानने से पहले आपको थोड़ा सा पहले चलना पड़ेगा 1913 में। 1913 में मुस्लिम लीग की, this is Muslim league, और यहाँ पर जो समिट हो रही थी वो हो रही थी लखनऊ में। तो ये हुआ लखनऊ सेशन। इस लखनऊ सेशन में जो हमारे जिन्ना साहब थे, इन्होंने सबसे पहले, सबसे पहले पार्टिसिपेट किया था, मतलब कि फर्स्ट टाइम इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, first time participation in Muslim League, ठीक है, फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेशन हुआ था। और इसी टाइम पर Congress की भी मीटिंग चल रही थी, मतलब Congress की भी समिट होनी थी, और वो होनी थी कराची सेशन, कराची सेशन। और जिन्ना साहब इसे भी, इसे भी जा कर के ज्वाइन किए थे, तो जिन्ना ने ये भी अटेंड किया था और अल्टीमेटली चीज़ें चल रही थी। 1915 में, हालांकि उसके बाद से हमारे जिन्ना साहब जो होता है वो छोड़ देते हैं Congress को। 1915 में फिर बॉम्बे सेशन होती है। बॉम्बे सेशन में क्या होता है कि एक तरफ से मुस्लिम लीग जाती है, दूसरे तरफ से Congress जाती है। मतलब बॉम्बे सेशन में ही दो अलग-अलग जगहों पर मुस्लिम लीग की भी सेशन चल रही होती है और Congress की भी सेशन चलती है। और अल्टीमेटली दोनों, क्योंकि इस समय तक क्या है, 1914 के बाद की कहानी चल रही है, वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो चुका है और एक थ्रेट था ओटोमन एम्पायर को, ओटोमन एम्पायर को एक थ्रेट था। और इस कारण से हुआ ये कि जो मुस्लिम लीग है और Congress, ये दोनों अब एक साथ मिल करके आगे बढ़ने, यही एक ऑप्शन ही था कोऑपरेशन। तो कोऑपरेशन के कारण से अल्टीमेटली दोनों के दोनों फिर जो है हाय हेलो करना शुरू कर दिए बॉम्बे के सेशन में, जब दोनों साथ में, मतलब कि एक ही जगह पर मीटिंग हुई थी, साथ में नहीं हुई थी, अलग-अलग हुई थी, लेकिन हाँ एक ही जगह पर हुई थी। तो अल्टीमेटली दोनों के लीडर्स ने ये, अ, मतलब अनाउंस किया या फिर कह लीजिए कि ये डिसाइड किया कि 1916 में आगे जा करके जो लखनऊ सेशन होगा, इस सेशन में एक काम करेंगे कि हम लोग मीटिंग साथ में करेंगे।
तो लखनऊ सेशन में अल्टीमेटली हुआ क्या कि मुस्लिम लीग और Congress ये दोनों के दोनों अल्टीमेटली मिल जाती है और दोनों ही एक दूसरे को, एक दूसरे का हाथ थाम लेती है। अब ऑब्वियस ही बात है, यहाँ पर मुस्लिम लीग को भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा और Congress को भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। Congress को जो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है वो बहुत ही सिंपल सा चीज़ रहता है। 1909 में इन्होंने क्या है कि कम्युनल इलेक्टोरेट बनाया रहता है, कम्युनल इलेक्टोरेट, और इसे ये लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं। लेकिन फिर 1916 में इस कम्युनल इलेक्टोरेट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है Congress के द्वारा। और ऐसा हमारे कई सारे हिस्टोरियन वो ये कहते हैं कि 1916 यही वो साल था जब हिंदू मुस्लिम डिवाइड एक्चुअल में कॉन्स्टिट्यूशनल हो गया। तो हिंदू मुस्लिम यहीं पर डिवाइड जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल हो गया। तो this is constitutional. अब मुस्लिम लीग ने क्या किया, मुस्लिम लीग ने अल्टीमेटली क्या है, Congress को एक्सेप्ट कर लिया था, Congress की चीज़ों को एक्सेप्ट कर लिया और इस तरीके से लखनऊ सेशन में मुस्लिम लीग और Congress ये दोनों मिलकर के एक हो गए थे। इन दोनों को एक करने में, अच्छा यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन थे लखनऊ सेशन में? प्रेसिडेंट लखनऊ सेशन में जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम था मजूमदार। तो this is Majumdar साहब, ठीक है। अब यहाँ पर किन लोगों ने लीडरशिप अपनाई थी इन दोनों को एक साथ ले आने में? तो इन दोनों को एक साथ ले आने में एक तो हमारे एनी बेसेंट थी जिन्होंने एक साथ लाया था, और दूसरे हमारे साहब है जेम्स मेस्टॉन। तो this is James Meston. इन दोनों लोगों ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था कि जो Congress और मुस्लिम लीग है वो इकट्ठी हो जाए। यहाँ पर केवल Congress लीग और मुस्लिम लीग ही जो है एक साथ नहीं हुई थी, बल्कि यहाँ पर एक और बड़ा ही अच्छा काम हुआ था, और वो ये हुआ था कि जो मॉडरेट्स थे, मॉडरेट्स और जो एक्सट्रीमिस्ट थे, ये दोनों भी मिल गए, ये दोनों भी जो है वो एक साथ आ गए एक प्लेटफॉर्म पे। वापस से Congress को इन लोगों ने ज्वाइन कर लिया। तो इस तरीके से क्या है कि Congress यहाँ से अब बहुत स्ट्रांग हो जाएगी और Congress आगे चल करके बहुत सारे बड़े-बड़े आंदोलन करेगी, जैसे कि एक तो सबसे पहले ये करेगा साइमन कमीशन का बाइकआउट किया जाएगा, ठीक है, साइमन कमीशन का बाइकआउट। इसके अलावा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लेकर के आया जाएगा। इसके अलावा स्वराज की, मतलब स्वराज के, के लिए फाइट करेंगे ये लोग। तो आगे जा कर के, और बल्कि आगे जा कर के इलेक्शन भी पार्टिसिपेट करेंगे, तो इलेक्शन में भी ये लोग आएंगे। और इस तरीके से आगे जा कर के Congress बहुत ही स्ट्रांग हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, वापस से हिंदू मुस्लिम यूनिटी आ गई है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी। लेकिन खैर आगे जा कर के फिर से ब्रेक होती है, वो हम लोग देखेंगे कैसे ब्रेक होती है, क्या रीज़न होता है ब्रेक होने का। लेकिन अल्टीमेटली क्या होती है कि फ़िलहाल अभी Congress जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग पोजीशन में आ गई है। Congress में स्ट्रांग पोजीशन में आने के कारण ही अल्टीमेटली Montague Declaration एक आता है। तो Montague Declaration आती है। इस Montague Declaration में अल्टीमेटली ये होता है कि कुछ नए लॉज हमें लेकर के आने पड़ेंगे ही पड़ेंगे, मतलब कि ब्रिटेन को लेकर के आने पड़ेंगे। और ये अल्टीमेटली जो Montague Declaration थी जो कि 1988 18 में आई थी, इसी 1918 के Montague Declaration के बेसिस पर मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, चेम्सफोर्ड लॉ आया था, या फिर एक्ट कह सकते हैं। बेसिकली 1919 का जो एक्ट आया था वो इन्हीं के कहने पर, इन्हीं के रिकमेंडेशन पर ही आया था। तो रिकमेंडेशन इनकी थी और ये मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट बन गया था। इसके थ्रू डायआर्की आ गई थी, है ना, डायआर्की आ गई थी, बाई कैमरलिज्म आ गया था। जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ गई थी, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ गई थी और ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी। और इलेक्शंस जो होता है वो ओपन कर दिए गए थे। अब इलेक्शन में आगे कंटेस्ट किया जा सकता था और आगे जाकर के इलेक्शन होगा और इलेक्शन में Congress कंटेस्ट भी करेगी। इलेक्शन के साथ में अगेन Congress में थोड़ी सी इशू क्रिएट हो जाती है। क्या इशू होता है ये भी हम लोग देखेंगे आगे क्या सीन होता है। तो फिलहाल Montague Declaration के बारे में आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हालांकि Montague Declaration जो आया था या फिर कह लीजिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो एक्ट आया था, उसमें बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग तरीके से अपनी व्यू दिया था। जैसे तिलक साहब ने हमारे बोले थे कि ये जो होता है वो एक ऐसी इवनिंग है जहाँ पर सन ही नहीं है, मतलब एक उषा काल ऐसी है जहाँ पर, अ, सूर्य विहीन है, वो सूर्य ही नहीं है, वहाँ पर सन ही नहीं है, है ना। तो सनसेट ऐसी है जहाँ पर सन ही नहीं है। जबकि मॉन्टेग्यू ने ये कहा कि this is the platform on which the government and the representative of India can again, uh, use the bridge. तो एक ब्रिज के तरीके से यूज़ कर सकते हैं इस, uh, Montague Declaration या मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट को, जिसके थ्रू दोनों ही लोग आकर के अपना काम निकाल सकते हैं। तो ये तरीका अपनाया गया था। हालांकि यहाँ बीच में थोड़ी सी इशू भी क्रिएट हुई थी, जिसको आपको थोड़ा सा अगेन फिर से ध्यान में रखना है। 1916 में, 1916 में हमारे मदन मोहन मालवीय रहते हैं, इन्होंने क्या किया था कि हरिद्वार में जा कर के एक हिंदू महासभा नई पार्टी बना ली थी, हिंदू महासभा। बट इसका मतलब ये नहीं है कि इन्होंने Congress छोड़ दिया, Congress में थे, लेकिन ये हिंदू महासभा एक नई पार्टी बना लिए थे जाकर के कहाँ पर, हरिद्वार में। किसने बनाया था? मदन मोहन मालवीय, ठीक है। इसी तरीके से 1918 में एक और यहाँ पर कांड हुआ था, लेकिन ये Congress से अलग हो गए थे और यहाँ पर इन्होंने इंडियन लिबरल फेडरेशन बना दिया। सो इंडियन लिबरल फेडरेशन, और ये बनाया गया था सत्येंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा, बनर्जी के द्वारा। और इसको ज्वाइन कर लिए थे कौन-कौन? आपके बिपिन चंद्र पाल ने ज्वाइन कर लिया था और साथ ही साथ में आपके सी आर दास ने भी इसे ज्वाइन कर लिया था। सी आर दास इन्होंने भी ज्वाइन कर लिया था। इनफैक्ट तेज बहादुर सप्रू ने भी ज्वाइन किया था। Tej Bahadur Sapru, in fact C R Das ने नहीं किया था, तेज बहादुर सप्रू ने ज्वाइन किया था। तो ये तीन लोग थे जो बेसिकली इस इंडियन लिबरल फेडरेशन से रिलेटेड थे और इन्होंने 1918 में आकर के इसको ज्वाइन कर लिया था और Congress छोड़ दिया था। Congress से इनके थॉट अलग हो गए थे तो Congress इन लोगों ने छोड़ दिया था। तो ये पूरे के पूरे जो है सिस्टम है जहाँ पर आपकी कुछ जो लास्ट क्लास में बची हुई चीज़ें उसको भी हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। तो एक बार इसको ज़रा गो थ्रू कर लेते हैं ताकि चीज़ें जो होती हैं वो समझ में और अच्छे से आ जाए। तो लखनऊ पैक्ट ये 1916 में होता है। It is a memorable for two things, एक रेमिशन ऑफ एक्सट्रीमिस्ट, वापस से मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट आ गए थे, और दूसरा कि alliance between Congress and Muslim League, ये जो है फिर से आ गई थी। The League of annual session 1915 in Bombay which was attended by many Congress leaders, Gandhi, Malviya and आपके सरोजनी नायडू, इन लोगों ने अपॉइंट किया था एक कमेटी और जिससे कि, अ, पॉलिटिकल रिफॉर्म वगैरह किया जा सके। During simultaneous annual session of the League and Congress Lucknow में दिसंबर 16 में both pass resolution separately for a joint scheme of constitutional reform, और इस तरीके से दोनों के बीच में एक पॉलिटिकल एग्रीमेंट बन गया था। यहाँ पर तिलक एंड एनी बेसेंट जो होता है वो लखनऊ सेशन में डोमिनेट कर रही थी। एनी बेसेंट का नाम देखिए हर जगह पर आता है, लेकिन जो जेम्स मैस्टोन है इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अगेन ये नाम उतना बुक्स में मिलता नहीं है, बट दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। एग्रीमेंट को हम लोग लखनऊ पैक्ट या फिर Congress लीग स्कीम के नाम से भी जानते हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा। Lucknow pact exhorted the British government to confer self government on India as early as possible, तो दबाव दिया गया था और इस तरीके से जो होती है प्रोविंशियल लेजिस्लेशन काउंसिल को एक्सटेंड कर दिया गया था एंड गवर्नर जनरल की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी, लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, इसे भी एक्सटेंड कर दिया गया था। It further demanded that the power of making appointment to Indian civil services, अच्छा इंडियन सिविल सर्विसेज को इंडिया में भी होने के लिए बहुत ज़्यादा, अ, फोकस किया गया था और इस तरीके से यहाँ पर अलग-अलग कमीशंस बना दी गई थी और कमीशन के बाद अल्टीमेटली इंडिया में सिविल सर्विसेज जो है होना शुरू हो गया था। The pact succeeded in getting the reforms in the format of Montagu Chelmsford reform. Ultimately All India Hindu Mahasabha led crusade against the Hindu pact. The reference held in Lucknow, this is V P Madhav Rao. तो इस तरीके से जो होता है यहाँ पर थोड़े इश्यूज भी हुए थे, लेकिन खैर अल्टीमेटली चीज़ें जो होती हैं वो क्लियर हो गई थी। आगे हम लोग देखेंगे कि ये Congress जब स्ट्रांग हो जाएगी तो आगे जाके बड़े-बड़े कारनामे करेगी। फिर आते हैं 1917 में Montague Declaration. 1917 के एंड में या 18 में बेसिकली आई थी। इस समय क्या था कि वर्ल्ड वॉर वन जो है वो अपने पेस पर चल रहा था। Rapid growth of revolutionary activities, popularly home rule movement जो है वो ब्रिटेन को क्रिटिसाइज कर रही थी इंडिया में, और चीज़ें जो होती हैं वो चल रही थी। और इस कारण से ही मॉन्टेग्यू ने क्या किया था कि अपना एक रिकमेंडेशन पास किया था और इस रिकमेंडेशन के बेसिस पर, अ, Montagu visited India to ascertain the view of all shades of political opinion in India. On the basis of this discussion एक रिपोर्ट इन्होंने दिया था जो कि 1918 में पब्लिश हुई थी। एंड दिस रिपोर्ट अल्टीमेटली क्या है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम से या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के नाम से जानी जाती है। क्लियर हो गया। अब एक सेकेंड स्प्लिट इन आईएनसी होता है, वही इंडियन लिबरल फेडरेशन के ही नाम पर सत्येंद्रनाथ जो बनर्जी थे उन्हीं के नाम पर हुई थी। अब यहाँ पर reaction within Congress sharply varied, moderate welcome the Magna Carta of India, बाकी लोग जो होता है इसे क्रिटिसाइज किए थे। The division of opinion within the Congress on the Montagu Declaration ultimately resulted in a split in the Congress again.
और यहाँ पर जो Congress में स्प्लिट होती है वो अगस्त डिक्लेरेशन को, मतलब बेसिकली यही जो आपकी Montague Declaration है इसी को क्रिटिसाइज़ करते हुए होती है। यहाँ पर जो सुरेंद्र नाथ बनर्जी होते हैं इन्होंने क्या किया, एक सेपरेट कॉन्फ्रेंस किया और अपने आप को अलग कर लिया। तो इस तरीके से सेकेंड स्प्लिट जो है वो Congress की हो जाती है in the name of National Liberal League in 1918, या इसी को बाद में बोला गया था ऑल इंडिया लिबरल फेडरेशन, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी डिस्कशन किया है। तो this is All India Liberal Federation जो काम किया गया है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। तो ये बेसिकली डिस्कशन एक छूटी हुई थी और इसको भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। बाकी रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज़ के बारे में हम लोगों ने पहले ही सारा डिस्कशन कर रखा है, तो इसमें I guess कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्लियर हो गया। चलिए फिर बाकी हम लोग यहीं पर स्टॉप करते हैं और नेक्स्ट सेशन से हम लोग शुरू करेंगे गांधी जी के बारे में। तो अब गांधी जी आ जाएंगे और फिर आगे जितने भी मूवमेंट्स आने हैं, असाइनमेंट कमीशन आएगा, जलियांवाला बाग होगी और तमाम चीज़ें होने वाली हैं। तो हम लोग वन बाई वन करके सारे डिस्कशन को करेंगे। एंड, um, एंड दैट्स ऑल। बाकी कोई डाउट रहेगा तो ईमेल और टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो उसको आप लोग ज्वाइन करके अपने डाउट वगैरह को पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.